तो सर आप लोग पूछ रहे थे कि भाई infinix का 43 इंच फुल एचडी यानी 43Y1 2022 मॉडल्स का टीवी को बाई किया जाए या फिर blaupunkt का cyber sound 43 inch full HD TV, क्योंकि यहाँ पर दोनों का दोनों जो टीवी है 2022 मॉडल टीवी है और 43 इंच स्क्रीन साइज। और जैसे कि आपको पता है कि infinix का 43Y1 43 inch full HD TV 2022 model, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरा बैक साइड में ही है। इसको बाई करने के लिए और अनबॉक्सिंग रिव्यू करने के लिए आप लोग कमेंट्स किए थे, इसी का रीजन का चलते इस टीवी को जो है बाई किया गया था। जब अभी आप लोग पूछ रहे हैं कि आपको डिसीजन लेने में इजी नहीं हो रहा है कि blaupunkt या फिर infinix, तो इस वीडियो में हम लोग डिटेल बात करने वाले हैं। और मैं आपको ऐसे हवा में नहीं बता रहा हूं, मैंने ऑलरेडी blaupunkt का cyber sound 43 inch full HD TV का पिक्चर देखने के बाद इस वीडियो बना रहा हूं। फिर भी मैं आपको यहां पर बोलना चाहता हूं कि बेस्ड ऑन द स्पेसिफिकेशंस और मेरा व्यूइंग एक्सपीरियंस मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूं। किस टीवी को बाई करना चाहिए तो आपको ये वीडियो को एंड तक देखनी चाहिए, क्योंकि हम आपको यहां पर बताएंगे कि आपको कौन सा टीवी बाई करना चाहिए और क्यों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम है लक्ष्मीधर, आप देख रहे हैं Tech LDP Zone। अगर आप चैनल पर नए हो, अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो मैं चाहूंगा कि आप हमारे साथ ऐसे कनेक्टेड रहने के लिए और चैनल को थोड़ा सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में बेल बटन जरूर दबा दीजिएगा अगले वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों टीवीज का प्राइस जो कि फ्लिपकार्ट पर अभी प्रेजेंट जो है शो कर रहा है। तो जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर में देख रहे हैं, यहाँ पर अगर infinix का 43 इंच फुल एचडी टीवी का बात करें तो 15,490, वहीं अगर blaupunkt का cyber sound का बात करें तो 17,000। सो आपको 1500 का प्राइस डिफरेंस दोनों, यानी अगर आप blaupunkt का cyber sound को बाई करेंगे तो आपको 1500 एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगी। और जैसे कि आपको पता है और जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर में देख पा रहे हैं, दोनों का दोनों टीवी जो है 43 inch full HD TV, resolution आपको वही रहेगी 1920 इंटू 1080 पिक्सल, और दोनों के दोनों जो टीवी है 2022 मॉडल DLD technology TV है और स्क्रीन रिफ्रेश रेट रहेगी 60 हर्ट्ज। दोनों टीवीज पर आपको वॉल माउंट जो है फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जाती है, जो कि एक अच्छी बात है। रिमोट का बात करें तो blaupunkt का cyber sound पर आपको वॉइस सर्च रिमोट मिल जाती है, प्राइम वीडियो, सोनी लिव, यूट्यूब मिल जाती है। वहीं अगर infinix का बात करें तो यहाँ पर आपको वॉइस ऑप्शन कुछ मिलती नहीं है, प्राइम वीडियो, यूट्यूब का हॉट की आपको मिली जाती है। बात करते हैं दोनों टीवीज का साउंड आउटपुट, साउंड परफॉर्मेंस या फिर ऑडियो, आप जो भी कह लीजिए। सो जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर में देख पा रहे हैं, अगर आप blaupunkt का cyber sound का बात करें तो आपको 40 वाट साउंड आउटपुट दो स्पीकर के साथ में डिफरेंट साउंड मोड भी प्रोवाइड की जाती है और साउंड टेक्नोलॉजी आपको रहेगी सराउंडेड साउंड। वही अगर infinix का बात करें तो 20 वाट साउंड आउटपुट दो स्पीकर के साथ में डिफरेंट साउंड मोड मिली जाती है और साउंड टेक्नोलॉजी आपको रहेगी डॉल्बी ऑडियो। लेकिन प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस का बात करें दोस्तों तो यहाँ पर क्लियर विनर होता है Blaupunkt का cyber sound, वो चाहे वोकल का बात करें या फिर क्लैरिटी का बात करें या फिर ऑडियो का क्वालिटी का बात करें, यहाँ पर blaupunkt का जो cyber sound टीवी है दोस्तों, ये एक एंड्रॉइड टीवी है। सो नो डाउट आपको गूगल असिस्टेंट और क्रोमकास्ट आपको बिल्ट इन है। वन जीबी रैम के साथ में एट जीबी इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है। आपको यहाँ पर नेटफ्लिक्स का सपोर्ट नहीं मिलेगी। वहीं अगर आप इन्फिनिक्स का बात करें तो आपको एक लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर इस टीवी पर देखने को मिलेगी, लिमिटेड ऐप स्टोर आपको मिलेगी, लेकिन यहाँ पर आपको नेटफ्लिक्स और डिस्ने हॉटस्टार देखने को नहीं मिलती है। हालांकि जैसे कि मैंने आपको अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो में बताया था कि यहाँ पर आपको रिमोट पर ब्राउजिंग ऑप्शन का थ्रू से आप जा सकते हो इन्फिनिक्स पर, यहाँ पर ब्राउजिंग ऑप्शन दिया गया है, उसका थ्रू से आप डिस्ने हॉटस्टार को एक्सेस कर सकते हो। हालांकि उसका एक्सपीरियंस उतना अच्छी नहीं रहता है। अब बात करते हैं दोस्तों दोनों टीवीज का एसी इनपुट पावर रेंज। सो जैसे कि आप स्क्रीन का ऊपर में देख पा रहे हैं, यहाँ पर दोनों टीवीज का जो एसी इनपुट पावर रेंज है वो 100 वोल्ट एसी टू 240 वोल्ट एसी है, जो कि एक अच्छी एसी इनपुट पावर रेंज कह सकते हो। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि जब इस टीवी पर 100 volt AC to 240 volt AC input power range देखने को मिलती है तो क्या स्टेबलाइजर के साथ यूज करना जरूरी है? तो दोस्तों जी हाँ, अगर आपका एरिया में आपको पता है, मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ कि ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखने को मिलती है तो आप डबल सेफ्टी इंश्योर करने के लिए स्टेबलाइजर को साथ यूज कर सकते हो, अदरवाइज ऐसी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब बात करते हैं दोनों टीवीज का warranty and customer service. So जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर में देख रहे हैं, अगर अब दोनों टीवीज का कस्टमर सर्विस देखो भाई, मैं आपको मैक्सिमम वीडियो पर बता रहा हूं कि initial response, failure rectification time, आपको फेलियर का रिपीटेशन टाइम यानी gap between two failures. Initial response का बात करें तो दोनों टीवीज को कस्टमर केयर को मैंने जो है खुद ट्राई करता हूं, उसके बाद आपको बताता हूं। तो यहाँ पर दोनों टीवीज को जो रेस्पॉन्स टाइम है बराबर मानता हूं, किसमें अगर पाँच मिनट लगता है तो किसमें तीन मिनट लगता है। हालांकि कभी-कभी जो है इन्फिनिक्स में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है, जो कि एक्सपेक्टेड नहीं है। अगर ऐसे कंटिन्यू रहेगा तो फिर वो लोग को सोचना चाहिए, लेकिन आज का डेट में दोनों का रेस्पॉन्स टाइम जो है इक्वल है। अब बात करते हैं पोर्ट्स एंड कनेक्टिविटी। सो अगर आप blaupunkt का cyber sound के बारे में बात करें तो आपको three H D M I port, दो U S B port, dual band wifi, casting and mirror आप कर सकते हो, ethernet port, 3.5 mm headphone jack, R F, optical out. Similarly अगर आप इन्फिनिक्स का बात करें तो दो एच डी एम आई पोर्ट, दो U S B port, wifi, casting and mirror, ethernet port, 3.5 mm audio jack, R F and output. So यहाँ पर आपको डिफरेंस ये रहेगी कि अगर आप blaupunkt का cyber sound को बात करें तो आपको डुअल बैंड वाईफाई और एक एच डी एम आई पोर्ट आपको एक्स्ट्रा देखने को मिलती है। अगर प्रोसेसर का बात करें तो दोनों टीवीज पर आपको क्वाड कोर प्रोसेसर देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं वीडियो एंड डिस्प्ले टेक्नोलॉजी की। सो अगर आप blaupunkt का cyber sound को बाई करेंगे तो फिर आपको 450 brightness nits, IPS panel, HDR picture engine देखने को मिलती है। वहीं अगर आप इन्फिनिक्स का 43Y1 का बात करें तो 300 ब्राइटनेस नीड्स के साथ वीए पैनल देखने को मिलती है। अब मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं मेरा जो देखने का एक्सपीरियंस, जो मैंने पिक्चर दिखाऊं। ऑलरेडी इन्फिनिक्स आपका बैक साइड में है, इसको ऑलरेडी ऑलमोस्ट ट्वेंटी डेज 25 डेज से इसको यूज हो रहा है। और blaupunkt का cyber sound को जो है शॉप पर देख के आया, मॉल पर देख के आया। सो दोनों टीवीज को अगर पिक्चर क्वालिटी आप कंपेयर करोगे तो आपको नो डाउट आपको यहाँ पर ब्राइटनेस जो है थोड़ी कम देखने को मिलती है, हालांकि आपको डार्क लेवल में कोई कंप्लेंट नहीं रहेगा। चलिए, जैसे कि मैंने आपको वीडियो का स्टार्ट में ही बताया था कि अब आपको कौन सा टीवी को बाई करना चाहिए और क्यों। सो जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर में देख पा रहे हैं, यहां पर आपको मेरा सजेशन आपको यही रहेगी कि आपको बाई करना चाहिए blaupunkt का cyber sound और आपको एक्स्ट्रा पे करनी पड़ेगी फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज। लेकिन क्यों बाई करना है तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं 450 brightness in nits, IPS panel. So आपको टीवी का टीवी को आप किसी भी एंगल से देख सकते हो, किसी भी कॉर्नर से देख सकते हो। प्लस आपको एक एंड्रॉइड टीवी है, 40 वाट साउंड आउटपुट जो कि एक अच्छी साउंड क्वालिटी प्रोवाइड करने में एबल है, और आपको eight GB internal storage, voice search remote, 1.6 year warranty और आपको 3 एचडीएमआई पोर्ट देखने को मिलती है। सो यही था आज का वीडियो। अगर आप अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, हमें पहली बार देख रहे हैं, तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग कंपैरिजन करने के लिए और ऐसे ही यूनिक इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल के साथ कनेक्टेड रहने के लिए और चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में बेल बटन जरूर दबा दीजिएगा अगले वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए। तो मिलते हैं किसी नया कंटेंट के साथ में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।